स्वागत है आप सभी का एक और Pol Science के शानदार वीडियो में। और मैं रोशन साहब लोगों को करवाने जा रहा हूँ 12th class जो हमारा पॉलिटिकल साइंस का जो चैप्टर नंबर 3 है, जिसका नाम है नियोजित विकास की राजनीति। इस चैप्टर के हम मोस्ट Important questions देखने वाले हैं। शॉर्ट क्वेश्चन भी कुछ ऐड कर रखे हैं और ज़्यादातर लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है। बाकी देखिए Roshan Sah Study Point पे बहुत सारी चीज़ें अभी होना बाकी है। अभी एमसीक्यू सीरीज होगा, आपका Important questions answers complete करवाया जाएगा सभी चैप्टर के। प्लस में अभी कुछ चैप्टर की एनिमेशन वीडियो भी बाकी है, लगभग आखिरी का जो चैप्टर है उसका एनिमेशन वीडियो भी बाकी रह गया है, तो वो भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो बस आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आप लोगों को Roshan Sah Study Point से जुड़े रहना है, वीडियोस को देखना है, वीडियोस को शेयर भी जरूर करना है। ठीक है, देखिए सबसे पहले हम क्वेश्चन देखते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन दे रखा है, नियोजन क्या है, है ना। चैप्टर का नाम ही है भाई नियोजन, अ, नियोजित विकास की राजनीति। तो हम थोड़ा सा ये नियोजन होता क्या है उसको हम समझ लेते हैं। तो देखिए नियोजन का मतलब होता है किसी भी कार्य को करने से पहले योजना बनाना, है ना। योजना का निर्धारण करना ही नियोजन कहलाता है। जैसे कि आप 12th class में हैं, आप 12th class के स्टार्टिंग में ही एक योजना बनाए होंगे, है ना, एक प्लानिंग की होगी कि भाई पॉलिटिकल साइंस में ना ये सारी चीज़ें पढ़ लूँगा, एनसीईआरटी बुक पढ़ लूँगा, नोट्स बना लूँगा, है ना, 10 साल के क्वेश्चन पेपर को देख लूँगा, एमसीक्यू क्वेश्चन कर लूँगा। तो ये प्लानिंग आपने की और आपने सोचा कि हाँ भाई 95 आराम से क्रॉस कर लूँगा। फिर बीच में आप लोगों ने Roshan Sah Study Point की वीडियो को देखा, आप लोगों को भाई लगा कि हाँ यार प्लान में ना रोशन शाह को भी शामिल कर लेते हैं, रोशन शाह की वीडियोस तो बहुत अच्छी होती है। तो आप लोगों ने क्या किया, रोशन शाह की, रोशन शाह जो भी आपकी वीडियोस प्रोवाइड करा रहे हैं, Roshan Sah Study Point पे जो भी आपको वीडियोस मिल रही है आप उसको भी देखना स्टार्ट कर दिए। तो इससे क्या हुआ कि आप और अच्छे से स्टडी कर पाए, है ना। तो यही है नियोजन, मतलब किसी भी काम को करने से पहले हम क्या करते हैं, योजना बनाते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, नियोजन बोलते हैं। ठीक है, तो भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास के लिए भी बहुत सारी योजनाएँ पहले से निर्धारित की गई थी, उसी को हम इस चैप्टर में समझने वाले हैं। चलिए अगला क्वेश्चन दे रखा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था का स्वरूप कैसा है, भारतीय अर्थव्यवस्था का रूप कैसा है। देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था जो है ना वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। इसमें क्या है ना, वैसे अर्थव्यवस्था दो प्रकार की होती है, एक समाजवादी और एक पूंजीवादी। लेकिन भारत में क्या है कि समाजवाद और पूंजीवाद दोनों का मिश्रित है, है ना, ये दोनों का मिला जुला है, इसलिए हम इसको मिश्रित अर्थव्यवस्था बोलते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है भाई, वामपंथी तथा दक्षिणपंथी विचारधारा क्या है। वामपंथी दक्षिणपंथी, देखिए ये दो विचारधारा है, राजनीति पार्टियों में दो प्रकार की विचारधाराएं होती है। सबसे पहले हम वामपंथी की बात कर लेते हैं। तो वामपंथी जो विचारधारा वाले जो नेता लोग हैं, जो वर्ग है, वो चाहते हैं गरीबों की भलाई, है ना, जो गरीब है, दबे कुचले लोग हैं, जो पिछड़ा वर्ग है, उसके भलाई की बात करते हैं, उसके विकास की बात करते हैं। वो कौन है, वामपंथी। दूसरे दक्षिणपंथी, दक्षिणपंथी चाहते हैं खुली अर्थव्यवस्था, ठीक है, पूंजीवादी विचारधारा को महत्व देते हैं। ये चाहते हैं कि अर्थव्यवस्था में खुली प्रतिस्पर्धा हो, है ना, जिसमें जितनी योग्यता है, कौशल है, वो उसका विकास हो। यह है दक्षिणपंथी मॉडल। ठीक है, उम्मीद करता हूँ दोनों ही मॉडल आप समझ चुके होंगे, वामपंथी दक्षिणपंथी विचारधारा है, मॉडल कह रहा हूँ, विचारधारा है। ठीक है, उसके बाद है ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा किसने दिया, मतलब कौन से ऐसे व्यक्ति थे जो चाहते थे कि भाई ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिया जाए, तो जेसी कुमारप्पा एक अर्थशास्त्री थे, इन्होंने ग्रामीण अर्थव्यवस्था के विकास पर महत्व दिया था। अगला क्वेश्चन है मिल्क मैन ऑफ इंडिया कौन थे? ठीक है, मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसको जाना जाता है? तो वर्गीज कुरियन, ठीक है, जिन्होंने अमूल की स्थापना भी की थी, आप लोगों को मालूम है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है जोनिंग किस राज्य में लगा था? जोनिंग यानी कि इलाकेबंदी की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये लगा था बिहार में। जब बिहार में आपको पता है आ, हम उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध की बा, आ, बात करें, उन्नीस सौ पैंसठ सड़सठ के आसपास की ही बात की जा रही है। आगे वैसे इसी चैप्टर में आपको क्वेश्चन नजर भी आएगा। तो वो जोनिंग यानी कि इलाकेबंदी का समयकाल था। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, जोनिंग हो गया। उसके बाद हम बम्बे प्लान की बात कर लेते हैं। आ, हमारा अगला क्वेश्चन है बम्बे प्लान क्या था? तो देखिए एक बार गलती से मैंने आप लोगों को बम्बे प्लान का जो डेट है 1948 बता दिया था। वैसे हमारा जो बम्बे प्लान का जो डेट है, हाँ बम्बे प्लान की हम बात कर रहे हैं, तो देखिए बम्बे प्लान जो है ये 1944 में हुआ था। ठीक है, बम्बे प्लान का डेट आप क्या बताएंगे, 1944। तो 1944 में क्या होता है, बम्बे में कुछ उद्योगपति जो है, उद्योगपतियों का जो समूह है, यानी कि जो बहुत सारे बिजनेसमैन थे वो इकट्ठे हो गए, है ना, और उन्होंने नियोजित अर्थव्यवस्था चलाने के लिए संयुक्त प्रस्ताव रखा था। वो चाहते थे कि अर्थव्यवस्था में ना सरकार का हस्तक्षेप हो और अर्थव्यवस्था को नियोजित ढंग से चलाया जाए, इसके विकास किया जाए। तो इसी को हमने क्या किया, ये जो प्रस्ताव रखा गया था अर्थव्यवस्था को नियोजित तरीके से चलाने का, इसी को अपन लोगों ने क्या बोला, बम्बे प्लान बोला। ठीक है, समझ में आया आप लोगों को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हरित क्रांति क्या थी, इसके सकारात्मक व नकारात्मक पक्ष बताइए। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, most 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 important question. हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं और इसके सकारात्मक और नकारात्मक पक्ष दोनों ही आपको बतानी है। तो देखिए भैया, हरित क्रांति की अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ सड़सठ में क्या होता है, भारतीय सरकार ने खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए परंपरागत उपायों को छोड़कर, जो हम पुराने जो पुरानी तकनीक को अपना रहे थे खेती में, है ना, उसको छोड़कर हमने क्या किया, नई तकनीक के विकास को बढ़ावा दिया। हम मतलब खेती करने के लिए हमने अच्छी गुणवत्ता वाले बीज, कीटनाशक, रसायन, खाद, उर्वरक, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया। भारतीय सरकार ने सस्ते दामों पे ये सारी चीज़ें किसानों को उपलब्ध करा दी और ये भी वादा कर दिया कि भाई वो जितना भी ऊपर मतलब पैदावारी करेंगे उसको अच्छे मूल्य पे खरीद लिया जाएगा। तो इससे क्या हुआ, पैदावारी में तेज़ी से वृद्धि हुई, बहुत तेज़ गति से गेहूं चावल के उत्पादन में वृद्धि हुई और इसी को हमने क्या नाम दिया, हरित क्रांति बोला। ठीक है, तो कब हुआ था, उन्नीस सौ सड़सठ में क्रांति चलाई गई थी। क्रांति मतलब कि भाई बहुत तेज़ी से किसी चीज़ में क्या हुआ, बढ़ोतरी हुई या बदलाव आया, वो क्रांति है। तो इसके कुछ सकारात्मक प्रभाव भी रहे।
यानी कि पॉजिटिव इफेक्ट और नेगेटिव इफेक्ट। चलिए सबसे पहले हम सकारात्मक पक्ष की बात कर लेते हैं। तो भाई इससे क्या हुआ, जो हरित क्रांति के माध्यम से पंजाब, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश समृद्ध हो गया, गेहूं की पैदावारी में वृद्धि हुई, है ना। खाद्यान्न बाहर से आयात करना कम हुआ, भारत में विदेशी भंडार में बढ़ोतरी हुई, क्योंकि अब हम दूसरे देशों से खाद्यान्न जैसे गेहूं चावल है उसका आयात नहीं कर रहे थे, तो जाहिर सी बात है कि हमारे पास विदेशी पूंजी भंडार वृद्धि होगी, हमें दूसरे देशों को उनके उनकी मुद्रा में पेमेंट नहीं करना होगा, है ना। इसके अलावा वही बात बताई जा रही है कि खाद्यान्न उत्पादन में अभूतपूर्ण वृद्धि हुई, मतलब जो भी गेहूं चावल है उसके उत्पादन में तेजी से वृद्धि देखने को मिला। नकारात्मक पक्ष क्या रहे भाई, इसके नकारात्मक प्रभाव क्या रहे, तो देखिए इससे केवल पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश को ही फायदा हुआ, दूसरे इलाकों को इसका लाभ नहीं मिला। ठीक है, छोटे किसान व भूस्वामियों में आर्थिक फासला बढ़ बढ़ता चला गया। जो भूस्वामी थे उन्होंने छोटे किसानों का कहीं ना कहीं कह सकते हैं शोषण करना स्टार्ट किया। ठीक है, अधिक मात्रा में कीटनाशक तथा रसायनों और खादों के प्रयोग से भूमि उपजाऊ क्षमता में कमी आई, क्योंकि बहुत ज़्यादा कीटनाशक, बहुत ज़्यादा रसायनों का इस्तेमाल किया गया था। मध्यवर्गीय किसानों का भी उद्भव इस समय देखने को मिलता है। एक नया वर्ग उभर के सामने आया किसानों का, जिसको हम मध्यम वर्गीय किसान बोलते हैं, तो उनका उद्भव देखने को मिलता है। तो ये सारे पॉइंट्स आप किसमें बताएंगे, हरित क्रांति के नकारात्मक प्रभाव में बताएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केरल मॉडल क्या है। केरल मॉडल से क्या समझते हैं भैया? केरल मॉडल जो है, तो केरल के विकास के लिए जो मॉडल अपनाया गया था उसको हम केरल मॉडल कहते हैं, जिसके अंतर्गत शिक्षा, स्वास्थ्य, है ना, निर्धनों के विकास के कार्यक्रम चलाए गए, भूमि सुधार कार्यक्रम, गरीबों गरीबी उन्मूलन का कार्यक्रम, यानी कि गरीबी हटाने का जो कार्यक्रम चलाया गया था केरल में, यानी कि कुल मिला के केरल के विकास के लिए जो भी नीतियाँ अपनाई गई, जो भी विकास की नीतियाँ अपनाई गई, उसको हम केरल मॉडल बोलते हैं। और इसी कारणवश आज केरल इतना तेज गति से विकास करने लग रही है। ठीक है, तो ये केरल मॉडल हो गया अपना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, आज़ादी के बाद विकास की क्या धारणाएं थी, विस्तार से समझाइए। मतलब जब भारत आज़ाद हुआ तो अपने सामने भाई विकास की क्या धारणाएं थी, कौन से मॉडल मौजूद थे जिसके तहत हम हम अपने देश का विकास करने वाले थे। तो चलिए आंसर रीड कर दें। आज़ादी के बाद लगभग सभी इस बात पर सहमत थे कि भारत के विकास का अर्थ आर्थिक समृद्धि होगा और आर्थिक सामाजिक न्याय दोनों ही होगा। मतलब कि आर्थिक रूप से विकास तो करना ही है, साथ में समाज में समानता भी लाना है, सामाजिक कल्याण को भी बढ़ावा देना है। इस बात पर भी सहमति थी कि आर्थिक विकास और आर्थिक सामाजिक न्याय को केवल व्यवसाय, उद्योगपति या किसानों के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता। मतलब बिजनेसमैन या जो किसान है उनके भरोसे हम अपनी अर्थव्यवस्था को नहीं छोड़ सकते हैं, बल्कि सरकार को इसमें भूमिका निभानी होगी। इस बात से सभी लोग, ज़्यादातर लोग सहमत थे। आज़ादी के वक्त विकास के प्रमाणित पश्चिमी देशों को माना जाता था। प्रमाण मतलब कि पश्चिम देशों को ही, पश्चिम देश के जो मॉडल थे ना, जो मॉडल पश्चिम देशों में अपनाया गया था, उसी को विकास माना जाता था। ठीक है, आधुनिक होने का मतलब था कि ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या हो, पश्चिमी विचारधारा को अपनाओ, आप पश्चिम देशों की तरह बन जाओ। ठीक है, तो विकास के दो मॉडल थे, एक मॉडल था भाई उदारवादी पूंजीवादी, ठीक है, या पूंजीवादी मॉडल सिंपल बोल दो। दूसरा समा, समाजवादी मॉडल था। तो भारत ने क्या किया, इन दोनों का ही मिला जुला गुण अपनाया था, जिसको हम मिश्रित अर्थव्यवस्था बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए जैसे कि पूंजीवादी मॉडल में क्या होता है कि ज़्यादातर चीज़ें जो है, है वो निजी हाथों में होगा, प्राइवेट हाथों में होगा, है ना। और समाजवादी में क्या होता है कि सरकार के हाथों में होता है। तो हमने क्या किया, दोनों का मिला जुला ही मॉडल जो था वो अपनाया था। और गरीबी उन्मूलन के लिए, है ना, सामाजिक आर्थिक विकास के लिए हमने क्या किया, अपनी अर्थव्यवस्था को तैयार किया। तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पे बता दें, ठीक है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है योजना आयोग की स्थापना कब हुई, ठीक है। तो देखिए योजना आयोग की स्थापना जो है वो मार्च 1950 में की गई थी। और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं, प्रधानमंत्री, ठीक है। देश के विकास के लिए जो भी योजनाएं बनाई जाती है योजना आयोग के द्वारा ही बनाई जाती है और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं। एक जनवरी उन्नीस उन्नीस सौ पंद्रह ये गलत लिखा गया है, ठीक है, आ, इसको आप सही कर लेना, ये होगा एक जनवरी 2015, ठीक है। एक जनवरी 2015 को क्या हुआ, इस आयोग का नाम बदल के नीति आयोग कर दिया गया। क्या कर दिया गया, नीति आयोग, ठीक है। और इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी थे, पहले अध्यक्ष कह सकते हैं जो नरेंद्र मोदी थे, ठीक है। और वर्तमान उपाध्यक्ष जो है वो राजीव कुमार है। तो ये बदलते रहेंगे भाई, आप गूगल कर लेना, ठीक है। वैसे अभी राजीव कुमार ही है, ठीक है। तो ये हो गया आपका नीति आयोग के बारे में। उस अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत सरकार के शुरुआती कदम क्या थे। इस क्वेश्चन को अगर हम सही से समझा समझने की कोशिश करें तो आज़ादी के बाद विकास के लिए सरकार के द्वारा उठाए गए शुरुआती कदम कौन से थे, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो देखिए आज़ादी के बाद हमने जो विकास के लिए शुरुआती कदम उठाए, हमने सोवियत संघ के मॉडल को अपनाया था, जिसमें क्या था कि योजना आयोग ने, योजना की आयोग के द्वारा अपने बजट को पाँच वर्ष के लिए क्या करना था, खर्च करना था। पाँच वर्ष के लिए योजना बना के खर्च करना था, जिसको हम पंचवर्षीय योजना कहते हैं। तो पंचवर्षीय योजना का मॉडल हमने बनाया था, है ना, जिसके अंतर्गत क्या करना था भाई, एक दस्तावेज तैयार करना था जिसमें अगले पाँच साल के लिए अपनी आमदनी और खर्चे का योजना बनाना था, यानी कि कितनी हमारी आमदनी होगी हमारे देश की और कितना हमारे देश का खर्चा होगा, उसके लिए हम क्या करेंगे, एक दस्तावेज तैयार करेंगे, है ना। इस योजना के अनुसार केंद्र सरकार और सभी राज्य सरकारों के बजट को दो हिस्से में बांटा गया था। एक हिस्सा गैर योजना व्यय था, गैर योजना व्यय जिसका मतलब बिना योजना के अकॉर्डिंग कोई भी कार्यक्रम में खर्च हो सकता था, ठीक है। और दूसरा योजना व्यय था, जो योजना बना के ही खर्च करना था, जैसे कि पंचवर्षीय योजना हो सकता था या एक वर्षीय योजना हो सकता था, तो उस पर खर्च करना था। तो भारत ने जो पंचवर्षीय योजना अपनाया था उसकी हम बात कर लेते हैं, जिसमें से दो पंचवर्षीय योजना इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में अलग से दोनों पंचवर्षीय योजना में अंतर पूछा जा सकता है। तो देखिए प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के बीच में चला था। इस पंचवर्षीय योजना में कृषि पर जोर दिया गया था, ठीक है, और बांध और सिंचाई जैसे क्षेत्र में निवेश किए गए। भाखड़ा नांगल जैसे जो बांध है वो इसी परियोजना के मतलब इसी पंचवर्षीय योजना के कार्यक्रम में शामिल थे। दूसरी पंचवर्षीय योजना की बात करें, इसका समय काल छप्पन से लेके इकसठ तक था। दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों के विकास पर महत्व दिया गया था, ठीक है, और विशेषकर भारी जो मतलब आयात शुल्क है उसको बढ़ावा दिया गया था। योजना आयोग जो थे, इस योजना की योजना जो आयोग थे, यानी कि योजनाकार बोलेंगे, योजना आयोग बोल रहा हूँ मैं, योजनाकार जो थे वो पीसी महालनोबिस थे, जो कि भारत के फेमस अर्थशास्त्री हुए हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपका इसमें आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था के नियोजन में कृषि क्षेत्र को रखने पर किसने उठाई थी, मतलब किसने ये बात कही थी। क्वेश्चन ये है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र के नियोजन में कृषि को केंद्र में रखने की बात किसने कही, मतलब कि कृषि को महत्व दिया जाए, ये बात किसने कही थी। तो चौधरी चरण सिंह थे। चौधरी चरण सिंह की बात करूँ तो पांचवें प्रधानमंत्री भी है हमारे देश के, और इन्होंने ये बात कही थी कि नियोजन में सबसे जो केंद्र मतलब सबसे ज़्यादा जो महत्व दिया जाना चाहिए वो कृषि को दिया जाना चाहिए, ठीक है। तो ये पॉइंट हो गया आपका। अगला क्वेश्चन है, भूमि सुधार क्या होता है, भूमि सुधार से आप क्या समझते हैं। तो भूमि सुधार की अगर हम बात करें तो भूमि सुधार में के अंतर्गत क्या था कि आपको पता है कि प्राचीन काल में या फिर मध्य काल में या फिर अगर आप लोग हिस्ट्री पढ़ते होंगे तो वहाँ पे क्या था, ज़मींदारी प्रथा थी, ज़मींदार होते थे, ज़मीन के मालिक होते थे, किसानों से खेती करवाते थे और आ, उनका शोषण भी किया करते थे। ये मध्यकाल में भी रहा, अंग्रेजों के काल में भी था, ठीक है। लेकिन भारतीय सरकार आज़ादी के बाद भारतीय सरकार ने भूमि सुधार लाया, जिसके अंतर्गत जमींदारी प्रथा को समाप्त किया गया, है ना। खेती के छोटे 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 टुकड़ों को जोड़कर एक करके चकबंदी की गई, चकबंदी की योजना भी लागू की गई थी। लेकिन लेकिन ये दोनों ही या फिर और भी जो भी भूमि सुधार कार्यक्रम लागू किए गए थे वो पूरी तरीके से सफल नहीं हो पाए, क्योंकि भूस्वामी जो थे, जो जमींदार थे, उन्होंने इन कानूनों को भी अपने पक्ष में कर लिया था या इन कानूनों का सही से निर्वहन नहीं हो पाया था, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पे बताएंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, योजना आयोग का क्या कार्य होता है। देखिए, योजना आयोग के कार्य की अगर हम बात करें तो विशेषकर इनका काम, योजना आयोग का काम होता है योजनाएं बनाना देश के विकास के लिए। उन्नीस सौ पचास में इसकी स्थापना हुई थी, ऊपर हम बात कर चुके हैं। इसके अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री, ठीक है। मेन काम है मंत्रिमंडल को सलाह देना, ठीक है, और समय को को बचाना, ठीक है। कामकाज के लिए जो भी योजनाएं बनाती है तो इससे क्या होता है कि मंत्रिमंडल का थोड़ा समय भी बच जाता है और प्रति व्यक्ति आय को बढ़ावा देना इसका मेन मकसद है कि भाई लोगों के प्रति व्यक्ति आय को बढ़ावा दिया जाए। तो ये भी एक Important क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अगला जो हमारा Important क्वेश्चन है वो है भूमि सुधार पूरी तरह सफल क्यों नहीं हो पाया, ठीक है। जो भूमि सुधार लागू किया गया था, जैसे कि जमींदारी प्रथा को ख़त्म किया गया या फिर आपका चकबंदी की नीति अपनाई गई, तो पूरी तरीके से सफल नहीं हो पाया था, ठीक है। तो नियोजन के समय में क्या हुआ, कृषि में सुधार लाने की प्रयास किए गए, जिसके तहत जमींदारी प्रथा को ख़त्म किया गया, चकबंदी के प्रावधान किए गए थे, लेकिन कुछ बुराइयों के कारण ये योजनाएँ सफल नहीं हो पाई थी, है ना। और इसमें सबसे बड़ा जो कारण था ये था कि कानूनों को तोड़ा गया था। ये ज़्यादातर कानून जो थे वो कागजी दस्तावेज बन के ही रह गए थे, वास्तव में इसको अमल में कभी नहीं लाया गया था, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन बिहार में खाद्यान्न संकट के बारे में क्वेश्चन है ये कि खाद्य संकट में बिहार को किस तरह प्रभावित किया, जो खाद्य संकट है उसने बिहार को किस तरीके से प्रभावित किया। अथवा में क्वेश्चन आ सकता है कि खाद्य संकट की वजह से बिहार में क्या-क्या समस्याएं आई थी। तो समय क्या है ये 1965 से लेकर 67 के बीच में अनेक हिस्से में क्या हुआ, बिहार के अनेक हिस्से में सूखा पड़ा था। सूखे से बिहार में अकाल जैसी स्थिति आ गई थी, है ना, खेती की पैदावारी बहुत ही कम हो गई थी, ठीक है। और सरकार ने इस समय, इस समय जोनिंग की नीति भी अपना रखी थी, यानी कि इलाके बंदी की नीति, जिस वजह से राज्यों के बीच में खाद्यान्न फसलों का व्यापार नहीं हो पा रहा था। तो इस कारण बिहार में इस समय भारी संकट का सामना बिहार को करना पड़ा था, खाद्य संकट का सामना करना पड़ा था, क्योंकि जो फसलें हैं मतलब गेहूं चावल जैसे जो भोजन की फसलें हैं उपलब्ध नहीं हो पा रही थी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, आप इसको अच्छे से करके जाए। उसके बाद एक और क्वेश्चन है आपका श्वेत क्रांति के बारे में। श्वेत क्रांति के बारे में क्या बताना है भैया, श्वेत क्रांति किसे कहते हैं? तो गुजरात में श्वेत क्रांति की शुरुआत वर्गीज कुरियन ने की थी। किसने की थी? वर्गीज कुरियन, जिन्हें मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने सरकारी दूध सरकारी दूध उत्पादन व विपणन के नाम पर अमूल नामक एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन शुरू किया था। कौन सा आंदोलन शुरू किया? अमूल नामक, जिसके तहत ज़्यादा से ज़्यादा दूध के उत्पादन को महत्व दिया गया था। ग्रामीण विकास व गरीबी उन्मूलन के लिहाज से अमूल नामक सरकारी आंदोलन अपने आप में अनूठा और कारगर मॉडल था। इस मॉडल के विस्तार को ही श्वेत क्रांति के नाम से जाना जाता है, यानी कि अमूल का जो ये मॉडल था दूध उत्पादन के लिए, इसको आ, आगे हम मतलब इसके विस्तार को ही हम क्या बोलते हैं, श्वेत क्रांति बोलते हैं। तो ये श्वेत क्रांति के बारे में क्वेश्चन आपका था, ठीक है। नीचे कुछ प्रमुख क्रांतियों के नाम दे रखे हैं, जैसे कि हरित क्रांति खाद्य खाद्य फसलों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए था, श्वेत क्रांति दूध उत्पादन के को बढ़ावा देना था, पीली क्रांति तिलहन, है ना, ठीक है। और जो नी, नील क्रांति यानी कि नीली जो नीली क्रांति या नील क्रांति हम इसको बोलेंगे, मत्स्य उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए था। तो ये प्रमुख क्रांतियों के नाम थे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जो भी क्वेश्चन समझाया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। कुछ क्वेश्चन मैंने स्किप भी कर दिए हैं जो कि इंपॉर्टेंट नहीं थे और आपके पेपर के लिहाज से ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं था, तो मैंने उसको स्किप कर दिया है, ठीक है। बाकी आप लोग यार वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों के बीच में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरे चैनल पे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, मिलते फिर आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखिए।